हेलो गाइस, आज हम नींबू और पुदीने का शरबत बनाना सीखेंगे। आज मेरी छुट्टी का दिन था और मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने बच्चों के लिए नींबू और पुदीने का शरबत बनाऊं और आपके साथ भी शेयर करूं, क्योंकि जब भी आपके घर कोई मेहमान आए तो आप कोल्ड ड्रिंक की बजाय ये शरबत बनाकर उन्हें पिला सकते हैं। तो देखिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने फ्रेश पुदीना लिया है और इस पुदीने को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है, धो लिया है। धोने के बाद हम इसे जार में डाल देंगे। ये छः गिलास जो है वो बना रही हूँ मैं, और उसके लिए एक छोटी कटोरी जो है चीनी की यहाँ पर ली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। और साथ में ही अब यहाँ पर थोड़े आइस क्यूब्स डाल देंगे। अभी इसमें आइस क्यूब इसलिए डाल रही हूँ ताकि पुदीना जो है वो हरा भरा रहे, इसका कलर चेंज ना हो। और साथ ही हम इसमें तीन नींबू डालेंगे। आपके पास अगर बड़े साइज़ में नींबू है तो आप दो भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन नींबू लिए हैं और इन्हें अच्छे से इसमें हम निचोड़ लेंगे। अब इसके बाद सभी जब ये नींबू निचुड़ जाएंगे उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। हाफ टी स्पून जो है वो आप काला नमक ले सकते हैं। इसके साथ ही हमने एक कप पानी डाल दिया है और अब इसको हम पीस लेंगे। अच्छे से महीन इसको आपको पीसना है। जितना महीन होगा उतना ही ये अच्छा रहता है। तो इसको हमने सिर्फ एक दो मिनट के लिए ही जो है वो पीसना है। एक मिनट में ही ये लगभग पीसकर तैयार हो जाता है। अब इसको एक छालनी लेंगे और उस छलनी में हम इसको छान लेंगे। तो देखिए जब हमने इसे छलनी में छाना तो ये अच्छी तरह से छन गया था और इसमें ज़्यादा कोई ख़ास मोटे-मोटा हिस्सा ज़्यादा निकला नहीं है। उसके बाद हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें पानी मिला लेंगे। ये छः गिलास शरबत जो है वो मैंने छः जनों के लिए तैयार किया है। और अब इसको हम दो गिलास में यहाँ पर डाल लेंगे और इसको थोड़ा सा गार्निश के लिए थोड़े से पुदीने के पत्ते इसमें डाल लेंगे और साथ ही जो है नींबू कटे हुए इसमें गार्निश के लिए हम ऊपर से लगा देंगे। तो आप देख ही सकते हैं, ये नींबू और पुदीने का शरबत पीने के लिए तैयार है, रेडी है। आप भी इसे अपने बच्चों के लिए बनाएं और इतनी गर्मी है, लू से बचने में भी ये काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो हम फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में।